हलो बच्चों नमस्कार आज मैं फिर आप सब के बीच में कुछ नए सवालों को लेकर उपस्तित हुआ हूं हम नए कहते हैं लेकिन हैं सवाल पुराने ही जो नवोदे विद्याले में बिगत वर्सों में आये हुए परस्ण है बच्चों ठीक है तो इसलिए उपर लिख दिय हैं करवाय जा चुके हैं ठीक है तो हमारा किस चेप्टर का यह है फोर फंडामेंटल आपरेशन सान होल नंबर बच्चों चार पूर संक्रियाओं पर आधारित मूलभूत संक्रियाओं इससे हम लिए हैं कुशन नंबर बारा ठीक है बच्चों तो चलिए इसको समझते हैं कैसे इसको स्वालव किया जाएगा और इसका आंसर क्या आएगा तो पहले देखिए यहां पर लिखा हुआ है एक शकूल में 26 कमरें कितने कमरें बच्चों 26 कमरें कंरों की संक्रिया कितनी है हम लिखते जाएंगे एक चीज और फिर समस्ते हो चलेंगे कि कैसे कहां कोन कहां पर आया हुआ है ठीक है तो यहां पर कमरों की संक्या कितनी है 26 है कहेंगे कि यहां 26 है और परते कमरे में चार पोधे लगाए गए हैं यानि हर एक कमरे में कितने कमरे हैं 26 कमरे हैं और हर एक कम कमरे हैं दो कमरों में कितना हो जाएगा आठ पोधे लगा जाएगे तीन कमरों में बारा पोधे लगाएगे ऐसे ऐसे करके जाएगा 26 26 कमरों में कितने पोधे लगाएगे तो पोधे लगाएगे पोधे लिखेंगे लगाए गए पोधे पोधे पोधों की संख्या आ जाएग 26 गुड़े चार यानि हम इसको लिखेंगे चार 26 ठीक है और चार दुनी आठ और दो दस एक सो चार एक सो चार क्या है एक सो चार पौधे लगाए गए हैं ठीक है टोटल 26 कमरों में 26 कमरों में एक सो चार पौधे लगाए गए ठीक है उसके बाद कुशन कह रहा है कि यदि एक पौधे को दो कप पानी डाला जाता है तो कुल कितने कप पानी सभी पौधों को डाले जाएंगे आपका यहां पर समझना बहुत जरूरी है ठीक है तो यहां पर देखें एक पौधे में दो कप यानि कितने और हां और कुल कितने कप पाणी होंगे तो हम वह कहेंगीस को दो से अगर कप कुल कप कितने हो जाएंगे बच्चों 104 गुड़े दो यानि 208 208 कप पानी डाले जाएंगे कितना 208 कप पानी डाले जाएंगे ठीक बास समझें अगला कुश्चन हमारा ये है कि तेरा नमबर कुश्चन हमारा है इस्टार के किस मान के लिए इस्टार के किस मान के लिए इतनी संख्या जोदी है बीच में इस्टार हो जाएगा और 11 से पुर्तया पुर्तया क्या है विभाजित है तो ये नियम बच्चों बहुत विभाजिता के नियम इसमें लगेगा तो विभाजिता के नियम हम इसके पहले ही जब कलास शुरू के थ तो ग्यारा के विभाजिता के नियम बच्चों हम ये बताये थे कि यानि जो कोई भी संख्यागर दी गई है कोई भी अगर संख्यागर दी गई है वो अगर आपको चक करना है कि ग्यारा से या विभाजित हो रही कि नहीं हो रही है तो उसके लिए उस संख्या के अंकों का सम स्थान अर् विशमस्तान का यूग का समस्तान और विशमस्तान के अंकों का यूग अगर 0 हो जाए तब वह 11 से कटेगी अगर उनका अंतर 11 आ रहा है तब वह 11 से डिवाइड होगी, अगर उनका अंतर 22 आ रहा है, तो वह 11 से विभाजित होगी तो यह हम लोग देखते हैं कि कैसे यह कैसे यह स्वाल के जाएगा देखिए, यह लिखा हुआ है 56 इस्टार 8, 9, 0 देखिए, यह भी सम पे लिखा हुआ है यह सम पे लिखा हुआ है यह सम पे लिखा हुआ है और यह भी सम पे लिखा हुआ है यह यह सम पे लिखा हुआ है इतना, और यह सम पे लिखा हुआ है यानि सम अंकों का अस्थाने मान और भी सम अंकों का अस्थाने मान यह हमको देखना है तो यहां देखिए पांच पलस इस्टार और पलस आठ यह हो गया ठीक है नो नो हो जाएगा ठीक है विशम पे नो लिखा हुआ बराबर छे पलस आठ पलस जीरो यह हो जाएगा नो पांच और नो कितना हो जाएगा बच्चों 14 हो जाएगा 14 हो गया इधर देखिए आठ उचे 14 यानि इनका जो अंतर आ रहा है इनका जो अंतर आ रहा है वो जीरो आ रहा है तो इस्टार का मन कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा इस्टार का मन कितना हो जाएगा देखिए आपसन भी देख लीजिए अगर जीरो है तो कि तीन कुछ भी है कि ग्यारा अगर हो गया कि बाइस हो गया कि यह यानि यह भी यह भी यह भी तीनों कटेगा दोस्तों तीनों अगर तीनों लेकिन एक इसमें आपसन दिया रहेगा जो गटेगा आपका ठीक है एक आपसन आपका दिया रहेगा जो प्रस्ण हमारा है बहुत आसान प्रस्ण है नाबोदे विद्याले में आया हुआ प्रस्ण है तो इस प्रस्ण को हम लोग कैसे स्वाल करते हैं यह हम बच्चों एदिया हुआ है तीन संख्यां का गुर्णफल यानि हमको तीन संख्या नहीं पता है लेकिन उनका गुर्णफल पता है कि कितना हो जाएगा यानि तीन संख्या गुड़ा करो तो उसका गुर्णफल कितना हो जाएगा तो इसमें हम लोग माल लेते हैं तीन संख्य एक्स वाई और जट तीन संख्या आए इनका गुणफल यानि जब हम गुड़ा करेंगे इनको तो इनका गुड़ा करेंगे तो गुड़ा कितना आएगा बराबर 7908 7908 वा समझें यहां तो 7908 आगया आपका तो दिया हुआ है जिनमें दो संख्याओं को यानि यानि एक्स गोड़े- y दो संख्याओं का गुणफल कितना है virtue 288 यानि एक्स वाई का गुणफल इतना है अब तीसरी संख्या आपसे पूछा है तो तीसरी संख्या क्या हो जाएगा यानि जड़ क्या हो जाएगा अगर जड़ यहां से देखा जाए तो साथ नौ आठ जीरो बटा दो दो आठ ऐसे यानि एक से इधारा जब हम इसको लाएंगे नीचे बराबर की साइड में तो यहां देखिए यहां अगर इसको हम लोग काटेंगे तो किन्ना हो जाएगा दो से काटिये क्योंकि समसंग क्या दिखाए दे रहे तो दो से कड़ी आएगा ठीक है तो यह आजाएगा तो मैं इधने सवाल हम लोग लिए इसो साल्व किये हैं और यह अगर समझ में आया हो तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए धनुए